तो हम बात करेंगे POVERTY AND UNEMPLOYMENT की, ठीक है। तो ये एक ऐसा टॉपिक है economy के अंदर जिसको लोग इग्नोर कर देते हैं यार, सिर्फ बैंकिंग पढ़ रहे हैं, सिर्फ हमारे पास एक्सटर्नल सेक्टर पढ़ के चले जा रहे हैं, टैक्सेशन पढ़ ले रहे हैं, बट economy का मतलब होता है economy एज अ होल, ठीक है। upsc कहाँ से क्वेश्चन पूछेगी कोई नहीं जानता, हमारा काम है प्रिपेयर्ड रहना, ठीक है। तो हम हर पार्ट को कवर करने की कोशिश करेंगे। POVERTY AND UNEMPLOYMENT की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन क्या है यार, poverty estimation in India is carried out by. तो poverty एस्टिमेशन कौन करता है भाई, poverty एस्टिमेशन कौन करता है? इसको एक नीति आयोग का टास्क फोर्स करता है, ठीक है। पोवर्टी लाइन का जो डाटा है जो कि national national sample survey of sorry जो नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस है, एनएसएसओ है ना, वो यहाँ पे जिसको कैप्चर करता है उसके बेस्ड पे जो नीति आयोग होता है ना, it is based on the calculation collected by the national survey sample survey organisation और national sample survey office under the ministry of statistics and programme implementation, ये हमारे पास करता है भाई poverty estimation. Question number two है, what can be the possible reason for determining poverty on the basis of consumption expenditure instead of income. हम जो है poverty को इनकम के बेसिस में नहीं डिटरमाइन करते, कितना वो कंज्यूम करता है उसके बेसिस पर हम यहाँ पे डिटरमाइन करते हैं। इसका कारण क्या है, इसका रीजन पूछा गया है हमसे। All people consume but not all earn के कारण है भाई, बिल्कुल सही बात है यार, सब अर्न नहीं करते बट हाँ सब कंज्यूम जरूर करते हैं। Presence of domination of the unorganised sector in India, बिल्कुल सही बात है, हमारे पास अनऑर्गेनाइज सेक्टर बहुत ज़्यादा है तो हमको इनकम का पता कर नहीं चल पाएगा, इसीलिए हम कंजम्पशन तो हर आदमी कर रहा है उसको पता कर सकते हैं यार। Hindrance in collecting income data, ये भी एक कारण है जिसकी वजह से हम कंजम्पशन एक्सपेंडिचर को इस्तेमाल करते हैं poverty एस्टिमेशन के लिए, डिटरमाइन करने के लिए। क्वेश्चन नंबर थ्री है, which of the following items is are present in the NSSO national sample survey organisation और sorry national sample survey office mixed recall period for measuring consumption. हमसे पूछा गया है कि जो एनएसएसओ मिक्स्ड रिकॉल पीरियड है कंजम्पशन के लिए उसमें कौन कौन से आइटम्स प्रेजेंट हैं, ये हमसे पूछा गया है। उनमें कौन कौन से आइटम्स प्रेजेंट है ये हमसे पूछा गया है। तो जो national statistic national sample survey office है उसके अंदर जो मिक्स्ड रिकॉल पीरियड है मेजरिंग कंजम्पशन में, उसमें कौन कौन से आइटम्स इंक्लूडेड होते हैं यार। फूड आइटम्स इंक्लूडेड नहीं है यार, क्लॉथिंग है, फुटवेयर्स है, है ना, इंस्टीट्यूशनल मेडिकल एक्सपेंसेस हो गए, एजुकेशन हो गया, ठीक है। सो फाइव फ्रीक्वेंटली है ना, infrequently purchase non food items इसके अंदर इंक्लूड होते हैं। तो आंसर हो जाएगा C, two three four and five. तो लोग यहाँ पे फूड को भी देख लेंगे, तो इसलिए आपको पता होना चाहिए कि देखो जो नेशनल स्टेटिस्टिकल ऑफिस है, नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस है, उसके अंदर हमारे पास फूड आइटम इंक्लूड नहीं होते इसको मिक्स रिकॉल पीरियड में, है ना।
क्वेश्चन नंबर हमसे क्या पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर फोर पूछा गया है, with reference to with reference to poverty gap ratio consider the following statement. हमको बात किसकी करनी है, poverty गैप रेशियो की बात करनी है भाई। किसकी बात करनी है, poverty गैप रेशियो की बात करनी है। Consider the following statement, the poverty gap ratio is the mean shortfall of the total total population. The poverty gap ratio is the mean shortfall of the total population from the poverty line expressed as a percentage of the poverty line. ये सही है भाई, जो मीन शॉर्टफॉल, जो poverty गैप रेशियो है वो क्या होता है, जो poverty गैप रेशियो है वो सही बोल रहा है कि ये गैप है बाय विच जो मीन कंजम्पशन है ना पुअर पीपल का बिलो poverty लाइन, ठीक है, fall short of the poverty line, कितना कम हो रहा है। सपोज करो poverty लाइन है तो पुअर पीपल का कितना कम हो रहा है, इसको बोल रहे हैं poverty gap ratio. This is correct. There was a nearly 50% decline in the poverty gap ratio both in rural and urban areas during 2004-5 to 2011-12. बिल्कुल सही बात है, दोनों जगह देखने को मिला। ज़्यादा डिक्लाइन कहाँ देखने को मिला, अर्बन एरियाज में। करेक्ट हमसे देखने को मिला, करेक्ट हमसे पूछा गया है। Reflecting that the condition of poor have improve both in rural and the urban areas. बिल्कुल सही बात है, ज़्यादा इंप्रूव कहाँ पे हुआ, अर्बन एरियाज के अंदर। करेक्ट हमारे पास हो जाएगा C, both one and two. Question number five है, which of the following option is not true with respect to head count ratio. Head count ratio के बारे में हमसे गलत पूछा गया है, not true. It is widely used and represent the cut off point below which people are considered as poor. तो हमारे पास जो हेड काउंट रेशियो होता है ना, it is total population upon number of people below poverty line into hundred. This is correct. The head count ratio does give insight about the severity of the popul-, uh, severity of the poverty. No, ये है ना इग्नोर करता है डेप्थ ऑफ poverty, मतलब कितना पुअर है, सीवियर कितने हैं, वो इसको इग्नोर मार देता है। Below the poverty line category is marked with the help of its value. बिल्कुल सही बात है यार, इससे इससे हम क्या करते हैं, below the poverty line value को मार्क करते हैं, तो ये सही है। हमसे करेक्ट पूछा, इनकरेक्ट पूछा, इनकरेक्ट जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, situational poverty can be defined as. तो हमारे पास सिचुएशनल poverty की बात कर रहे हैं यार। सिचुएशनल poverty का मतलब क्या है, एक आदमी जो है वो गरीब नहीं है, कुछ हालात ने उसको गरीब बना दिया है, ठीक है। Situational poverty is a period when एक इंडिविजुअल फॉल बिटवीन और below the poverty line because of the sudden event. अचानक से कुछ ऐसी घटना हुई है ना, किसी का डिवोर्स हो गया, किसी का डेथ हो गया फैमिली में, या फिर कोई नेचुरल डिजास्टर हो गया, कोई नौकरी चली गई, तो अचानक से वो क्या हो गया, गरीब बन गया। तो इसको हम क्या बोलते हैं, situational poverty. Below poverty line तो अचानक से आ गया, ठीक है, पहले poverty लाइन के ऊपर था बट अचानक से कोई घटना घटी जिसकी वजह से वो नीचे आ गया। So it is called a situational poverty.
Okay, poverty that is caused by a violent unhealthy environment, no. Poverty due to job, less job opportunities, less access to service, ये नहीं है भाई। सडन क्राइसिस और लॉस, ओके बिल्कुल सही। Poverty is a general cause by a sudden crisis और लॉस इज ऑफन टेम्पररी, बिल्कुल सही बात है, है ना। Persist because of the internal psychological factors, no. Less job opportunities, no. Question number 7 है, a substantial percentage of Indian population lives in slum that than in does in China. China के अंदर भी गरीबी है, बट हमारे यहाँ पे जो गरीबी है ना, एक परसेंटेज जो ज़्यादा है, सब्सटेंशियल परसेंटेज जो है वो स्लम्स में रहता है यार। This refers to an example of which kind of poverty. So किस काइंड ऑफ पॉवर्टी बोलते हैं भाई? रिलेटिव पॉवर्टी, ठीक है। बिकॉज हमारे पास जो, अ, बिकॉज जो चाइना के अंदर जो पुअर है, इंडिया के अंदर वो पुअर नहीं है, because poor is, poverty is a relative term यार, ठीक है, इसीलिए इसको बोला रिलेटिव पॉवर्टी, है ना। ये एक तरह से मेजर कर रहा है इनइक्वालिटी है भाई सोसाइटी के अंदर उसको। क्वेश्चन नंबर 8 है, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है यार, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, गिनी कोफिशिएंट, ठीक है। गिनी कोफिशिएंट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो with reference to Gini coefficient consider the following statement. A value of 0 indicate perfect equality and 1 indicate perfect inequality. क्या ये स्टेटमेंट सही है भाई? बिल्कुल सही है, बिकॉज याद रखने का तरीका बताऊं कि अब 1 है तो 1 को ऐसा करके दो डंडी कर दोगे तो इनइक्वालिटी, ठीक है। तो 1 means inequality and 0 means equality, तो इस तरह से याद रखना। Value greater than 1 is theoretically possible. क्या एक से ज़्यादा पॉसिबल वैल्यू है भाई? देखो value greater than 1 are theoretically possible due to negative income या फिर वेल्थ, बट अगर हम एक्सपेरिमेंटली देखें, मतलब प्रैक्टिकली देखें तो इट इज़ नॉट पॉसिबल यार, है ना। It is theoretically possible because of the negative income, theoretically ना किताबों में वेल्थ के वजह से, बट प्रैक्टिकली हम इसको नहीं मिलता कहीं भी, 0 1 से ज़्यादा नहीं देखने को मिलता। मतलब कोई आदमी को अपना पैसा देना पड़ रहा है, उसका पैसा मिल नहीं रहा, देना पड़ रहा है, तो इस तरह से हमारे पास जो गिनी कोएफिशिएंट है वो एक से बढ़ जाता है, but it is not practically possible यार। सो करेक्ट हमसे पूछा गया, कट जाएगा बोथ 1 एंड 2। क्वेश्चन नंबर 9 है, ओपन एम्प्लॉयमेंट का मतलब क्या होता है, ये हमसे पूछा गया। Open employment generally means what? Open employment मतलब labourer when can not find work and live unemployed. Open employment मतलब उसको नौकरी नहीं मिल रही है और बेरोजगार जी रहा है, उसको हम क्या बोलते हैं? ओपन एम्प्लॉयमेंट, ठीक है। ये एक सिचुएशन है, वो काम करना तो चाह रहा है बट उसको काम नहीं मिल रहा है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल एक पर्सन है, है ना, वो रूरल एरिया से अर्बन एरिया में चला तो गया है काम की तलाश में, बट उसको नौकरी नहीं मिल रही है, तो it is called as open unemployment, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 10 है, the report world employment and social outlook, ये पब्लिश कौन करता है भाई? World economy, world employment and social outlook report को पब्लिश कौन करता है?
It is publish by International Labour Organization, ठीक है। World employment and social outlook report जो है वो I L O publish करता है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, है ना। poverty and unemployment को लोग इग्नोर कर देते हैं यार। यहाँ पे गिनी कोएफिशिएंट का इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, different different types of unemployment का यहाँ पे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट देखने को मिलता है। Which of the following is known as search unemployment, ठीक है। एक होता है ओपन अनएम्प्लॉयमेंट, उससे नौकरी की तलाश में तो है पर फिर भी बेरोजगार है, बट हमसे पूछा गया सर्च अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब क्या है। कंफ्यूज नहीं होना इन चीज़ों के बारे में। सर्च एम्प्लॉयमेंट, सीजनल एम्प्लॉयमेंट गलत बात है। सर्च अनएम्प्लॉयमेंट मतलब एक तरह से ये फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट है। फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब है, है ना, एक और एक वर्कर ने अपनी नौकरी, पुरानी नौकरी जो थी वो छोड़ दी, अब वो नए नौकरी की तलाश में है, उसको बोलते हैं फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है। पुरानी नौकरी छोड़ दी, नई नौकरी की तलाश में है, उसको बोलते हैं फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट या फिर सर्च अनएम्प्लॉयमेंट। वो नकली नए नए नौकरी की तलाश में है, सर्च अनएम्प्लॉयमेंट, इसको और क्या नाम देते हैं, फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट बोलते हैं, है ना। When companies experience reduction in the demand of their product और services, they respond by cutting back on their production, making it necessary to reduce their workforce within the organization. In effect, workers are laid off. Identify the type of unemployment described in the paragraph. मतलब ये बोल रहा है भाई, जब कंपनी कोई होती है ना, जब उसकी प्रोडक्ट की उतना डिमांड नहीं होता तो उसका जो हमारे पास प्रोडक्शन है उसको कम कर दिया जाता है। जब प्रोडक्शन कम कर दिया जाता है तो उसको रिड्यूस जो वर्कफोर्स की जरूरत है वो भी कम हो जाती है, जिससे की वजह से नौकरी से निकाल दिया जाता है कंपनीज के द्वारा। उसको क्या बोलते हैं, इस तरह के बेरोजगारी को, इस तरह के अनएम्प्लॉयमेंट को क्या नाम देते हैं, ये हमसे पूछा गया है। So this is known as what, this is known as structural unemployment. Structural unemployment मतलब हमारे पास क्या देखने को मिला भाई, मतलब स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट नहीं बोलते इसको, साइक्लिकल अनएम्प्लॉयमेंट मिलते हैं, बिकॉज यहाँ पे डिमांड नहीं है, डिमांड फिर से आएगा, फिर से ये हो जाएगा यार, है ना, बिकॉज यहाँ पे इंडिविजुअल है ना लूज करते हैं उनके जॉब को, because of the result in the downturn in aggregate demand. अब हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप के अनएम्प्लॉयमेंट देख लेते हैं यार, ठीक है। तो स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट क्या होता है इसको हमको पता होना चाहिए। स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट तब देखने को मिलता है जब मिसमैच है between the job available in the market and the skills. मतलब कोई आदमी है, सपोज करो वो सॉफ्टवेयर इंजीनियर है और सॉफ्टवेयर इंजीनियर कोई काम है ही नहीं, ठीक है, तो उसको क्या करना पड़ता है, उसको क्या करना पड़ता है, कोई छोटे मोटी हमारे पास वो, वो डिज़ाइन कर सकता है, क्या बोलते हैं, वो एक ऐप डिज़ाइन कर सकता है, बट फिर उसको ऐप डिज़ाइन का किसी काम नहीं है किसी के पास, तो उसको छोटा मोटा रिसिप्ट बनाने का काम है ना, एक बिजनेस, एक हमारे पास किसी भी शॉप में एक रिसिप्ट बनाने का काम दे दिया गया, तो वो अनएम्प्लॉयमेंट तो है, उसको नाम देते हैं स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है। उसके पास जॉब, उसको जॉब कुछ और का मिला बट स्किल कुछ और की है, उसको बोलते हैं स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट, ओके।
एक है technological unemployment. Technological unemployment because of the loss in technology, जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ रही है लोगों का नीड कम हो रहा है और जिसकी वजह से अनएम्प्लॉयमेंट हो रहा है, बेरोजगारी हो रही है, उसको हम क्या बोलते हैं, टेक्नोलॉजिकल अनएम्प्लॉयमेंट। डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट की बात करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट सबसे आसान है डिसगाइज अनएम्प्लॉयमेंट, मतलब जहाँ पे चार लोगों की जरूरत है वहाँ पे दस लोग काम कर रहे हैं। सपोज करो कोई कोई हमने बोला कोई खेत में दो लोग दो लोग काम है, उसके परिवार के साथ काम करे, दो आदमी काम कर सकता है बट उसके पूरे परिवार के साथ काम कर रहा है उस खेत में, तो दस आदमी काम करे, तो वो कोई जरूरत नहीं है उस चीज़ों की, तो इसको बोलते हैं डिसगाइज अनएम्प्लॉयमेंट। हमारे पास इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा डिसगाइज अनएम्प्लॉयमेंट देखने को मिलता है बिकॉज प्राइमरली वो कहाँ पर इन्वॉल्व है भाई, एग्रीकल्चर सेक्टर में और अनऑर्गेनाइज सेक्टर में, ठीक है। सो ये हो गया तीनों चीज़ों की बात, ठीक है। उसके बाद हमारे पास एक बात यहाँ पे ऊपर में हमको बात करनी थी चीज़ों की, तो ठीक है फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट हमने देख लिया। फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट जिसको हम सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट बोलते हैं, एक नौकरी से निकाल के दूसरी नौकरी में जा रहे हैं, search unemployment, sorry frictional unemployment मतलब सर्च अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है, उसमें एक नौकरी की तलाश कर रहा है, ठीक है। सो एक नौकरी से निकाल दी दूसरी नौकरी की तलाश कर रहा है, उसको बोलते हैं सर्च अनएम्प्लॉयमेंट या फिर फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट। सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट की बात करें तो सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट में क्या होता है यार, है ना, सपोज करो हमारे पास एक मौसम है, किसी भी हमारे पास मौसम है, हमारे पास खेती के मौसम की बात करते हैं, जब हमारे पास शुरुआत में जब खेत में धान लगाना रहता है तो हमारे पास नौकरी रहती है, उसके बाद जब धान उगा काटना रहता है तब नौकरी रहती है, बीच में जो सीज़न है उसमें हमारे पास नौकरी नहीं रहती, उसमें कोई नौकरी नहीं रहती तो उसको अनएम्प्लॉयमेंट बोलते हैं, तो क्या बोलते हैं, सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट, है ना। या फिर हम बोल सकते हैं जो रिजॉर्ट्स होते हैं, ठीक है, रिजॉर्ट्स के अंदर हमारे पास जनरली हमारे पास विंटर सीजन में तो कोई आएगा नहीं भाई रिजॉर्ट्स में घूमने के लिए, है ना। जनरली हमारे पास जो बोले तो ऐसा बोलते हैं समुद्र किनारे हो गया, तो वहाँ पे तो विंटर सीजन में ज़्यादा लोग आते नहीं, धूप के मौसम में आते हैं, तो वहाँ पे जो लोग काम करते हैं वो अनएम्प्लॉयड हो जाते हैं ड्यूरिंग विंटर सीजन या फिर रिजॉर्ट्स के अंदर, तो ये सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है। एक होता है हमारे पास वॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट। वॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट कैसा अनएम्प्लॉयमेंट है भाई, एक ऐसा अनएम्प्लॉयमेंट जिसमें जो वर्कर है ना, it is not choose to work at a current equilibrium wage rate, मतलब वो नौकरी तो मिल रही है बट उस उस कम पैसे पे वो काम नहीं करना चाह रहा है, उसको हमने क्या बोला, वॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है। एक होता है यार कैजुअल अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है। कैजुअल अनएम्प्लॉयमेंट मतलब एक पर्सन जो है वो एम्प्लॉयड है डे टू डे बेसिस में, है ना, शॉर्ट टर्म कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस में कोई काम कर रहा है, shortage of the raw material में काम कर रहा है, है ना, या फिर डिमांड कम हो गया तो उसको नौकरी से निकाल देगा। सो, ये हमारे पास क्या होता है, casual unemployment. Question number thirteen है यार अबाउट द तेंदुलकर कमेटी दो हज़ार उन्नीस में, दो हज़ार उन्नीस नहीं, दो हज़ार नौ में जो बना था तेंदुलकर कमेटी, उसके बारे में बात करनी है। तेंदुलकर कमेटी जो दो हज़ार नौ में बना था, किसके ऊपर बना था भाई, पॉवर्टी एस्टिमेशन के देखते हुए बना था, गरीबी को पता करने के लिए बना था, पॉवर्टी कैसी कर सकते हैं एस्टिमेट, उसको देखते हुए बना था क्या, तेंदुलकर कमेटी। तेंदुलकर कमेटी के बारे में हमसे पूछा गया है, करेक्ट, ठीक है। It incorporate private it incorporate private expenditure on health and education while estimating poverty, कि जो प्राइवेट एक्सपेंडिचर हम करते हैं हेल्थ पे या फिर एजुकेशन पे, उसको भी देखता है गरीबी डिटरमाइन करने में, बिल्कुल सही बात है यार। बिकॉज सत्तर परसेंट जो आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर होता है किसी भी आदमी का, वो किसके ऊपर होता है, हेल्थ के ऊपर होता है, हेल्थ के ऊपर, ठीक है।
<clears throat> The committee recommended using uniform reference period based estimate as opposed to mixed reference period based on estimate that were used in earlier method for estimating poverty. गलत बात है यार, पहले पहले क्या इस्तेमाल किया जाते थे यूनिफॉर्म, ये अर्लियर इस्तेमाल किए जाते थे, बट हमेशा इसने रिकमेंड किया कि हमको मिक्स रेफरेंस पीरियड इस्तेमाल करना चाहिए, ठीक है। सो इट इज़ इनकरेक्ट यार, हमसे करेक्ट पूछा गया, करेक्ट हो जाएगा A one only. Question number 14 है, which of the following committee were constituted to estimate poverty in post independent India. हमारे देश में आज़ादी के बाद गरीबी को पता करने के लिए कौन-कौन से कमिटीज बनाए गए थे? अभी हमने देखा तेंदुलकर कमेटी तो हो जाएगा भाई, तेंदुलकर कमेटी तो हो जाएगा, हम्म, हम्म, ठीक है, तेंदुलकर कमेटी तो हो जाएगा। वी एम दांडेकर कमेटी ही बनाया गया था यार। वी एम दांडेकर कमेटी कब बनाया गया था? 1971 में बनाया गया था। अलग कमेटी बनाया गया था, बिल्कुल बनाया गया था, 1979 में बनाया गया था, है ना। एंड लोखंडवाला कमेटी भी बनाया गया था, बिल्कुल 1993 में बनाया गया था। तेंदुलकर कमेटी भी देखा 2009 में बनाया गया था यार। सी राज, सी रंगरन, सी रंगराजन कमेटी कब बनाया गया था भाई? सी रंगराजन कमेटी जो था वो प्लानिंग कमीशन के रिकमेंडेशन में बनाया गया था, ठीक है। उसके बाद जो बाईबेक कमेटी था, it is for railway project, ठीक है ना। रेलवे मिनिस्ट्री ने एक तरह से रेलवे प्रोजेक्ट को रिस्ट्रक्चर करने के लिए इसको बनाया था। It is nothing that is related, ये कोई भी चीज़ जो है ना, जो बाईबैक डिब्रॉय कमेटी था वो पॉवर्टी के साथ एसोसिएटेड नहीं है, it is related with railways यार। ओके, तो हमसे क्या पूछा गया है, और इन्होंने बोला देखो भाई जो रंगराजन कमेटी था इसने बोला कि जो पॉवर्टी लाइन है वो क्या होगा भाई, बाईस रुपये, ठीक है। कोई भी आदमी बाईस रुपये पर डे से कम कमा रहा है तो वो गरीब है, ठीक है, रूरल एरियाज के अंदर। ओके, तो ये हमारे पास इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है। फिर से बोलते हैं वी एम दांडेकर कमेटी, अलग committee, Lokhandwala committee, Tendulkar committee and Rangarajan committee. तो ये हो गया हमारे पास committee that is associated with poverty estimation in India post independence. तो आंसर हो जाएगा डी। करेक्ट हमसे पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 15 क्या है, which of the following statement about poverty line basket is correct. हमको पॉवर्टी लाइन बास्केट की बात करनी है, पॉवर्टी लाइन बास्केट के बारे में हमसे करेक्ट पूछा गया है। Poverty line basket comprises goods and services considered essential to a basic minimum standard of living. मतलब जो poverty लाइन, poverty लाइन बास्केट है वो बोलता है कि ऐसे कम से कम ज़रूरत है जिसकी ज़रूरत है हमको जीने के लिए, जैसे कि फूड हो गया, खाना, कपड़ा, रोटी, मतलब, अ, खाना हो गया, क्लॉथिंग हो गया, रेंट हो गया, कॉन्वीनियंस हो गया, एंटरटेनमेंट। क्या आपको एंटरटेनमेंट की ज़रूरत है भाई जीने के लिए? हाँ, एंटरटेनमेंट की जरूरत है जीने के लिए, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जो PLB comprises of goods and services, तो लोग बोलते हैं भाई मनोरंजन भी जरूरत है जीने के लिए, तो इसको भी यहाँ पे पॉवर्टी लाइन बास्केट में इंक्लूड किया गया है। So this is correct.
Since expenditure on health and education rose significantly in nineteen nineties, education पे जो खर्चा था, हेल्थ पे जो खर्चा था उन्नीस सौ नब्बे के बाद बहुत तेज़ी से बढ़ा है, ऐसा है ना। इसके देखते हुए तेंदुलकर कमेटी ने इसको एक्सक्लूड कर दिया फ्रॉम द बास्केट यार ना। लोखंडवाला कमेटी जो था, जो कि एज्यूम किया कि जो हेल्थ है एंड एजुकेशन है, है ना, उसको किसको प्रोवाइड करना चाहिए, स्टेट को प्रोवाइड करना चाहिए, इसीलिए इसने इसको एक्सक्लूड कर दिया एज अ बास्केट ऑफ, जिसमें हम मेजर करते हैं poverty. So it is not the Tendulkar committee but the Lokhand Lokhandwala committee. And Lokhandwala committee हमने देखा भाई अभी अभी कब बना था यार, लोखंडवाला कमेटी 1993 में बना था। उसने बोला कि जो स्वास्थ्य है और जो शिक्षा है उसको कौन देना चाहिए, वो स्टेट को देना चाहिए, सरकार को देना चाहिए, उसीलिए उसने पॉवर्टी के मेजरमेंट के जो बास्केट था इसको उसे हटा दिया। करेक्ट हमसे पूछा गया है यार, करेक्ट क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर 16 क्या है भाई, क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं। Which of the following correctly explain harmonised unemployment rates, ठीक है, ये हार्मोनाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट रेट के बारे में हमसे क्या पूछा गया है, करेक्ट पूछा गया है, ठीक है। हार्मोनाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट रेट के बारे में हमसे क्या पूछा गया है, करेक्ट पूछा गया है। Unemployed people are those who are of working age group who are without work are available for work and have taken specific steps to find work. बिल्कुल सही बात है, यही तो हार्मोनाइज अनएम्प्लॉयमेंट रेट है। जब हम हार्मोनाइज अनएम्प्लॉयमेंट रेट कैलकुलेट करते हैं तो इन लोगों को देखते हैं जो कि वर्किंग एज में है भाई, है ना, that is sixteen to fifty nine years बोल सकते हो, है ना, इन काम करना चाह रहे हैं और काम नहीं मिल रहा है, तो ये हार्मोनाइज अनएम्प्लॉयमेंट रेट है, ठीक है। इसमें ये who are working age currently working, no not working यार, सो ये सब चीज़ें गलत है, ये सब चीज़ें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 17 है यार, क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं। About Ajeevika national rural livelihood mission, हमको बात किसी करनी है नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन की। Which of the statement is are correct, Ajeevika की बात करनी है नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन के बारे में, करेक्ट हमसे पूछा गया है। National rural livelihood mission NRLM के बारे में करेक्ट पूछा गया है। It is launch by the ministry of labour, ना भाई ना, इसको मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट ने लॉन्च किया था। Programme is supported partially by the World Bank, क्या इसको partially by World Bank support किया था? बिल्कुल सही बात है, वर्ल्ड बैंक ने इसको सपोर्ट किया था। It aimed at creating effective and efficient institutional platforms to enable the rural poor to increase their to increase their household income. बिल्कुल सही बात है यार। हमसे करेक्ट पूछा गया है, करेक्ट हो जाएगा बी सुबह सी, टू एंड थ्री ओनली, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 18 है भाई, which of the following are correct about the Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana. हमको बात करनी है कौशल विकास योजना की स्कीम की, ठीक है। तो देखो अनएम्प्लॉयमेंट वाला टॉपिक है यार, तो सब चीज़ें इंपॉर्टेंट रहती है, न्यूज़ में कभी ना आ भी आ सकती हैं। It was launch under the make in India mission, तो कौशल विकास योजना को मेक इन इंडिया मिशन के अंदर लॉन्च किया गया था। No, it is under the skill India mission.
कौशल की विकास, that is skill की विकास, so it is under the Skill India Mission. It aimed at vocational training and certification of Indian youth for a better livelihood. बिल्कुल सही बात है, वोकेशनल ट्रेनिंग की बात करते हैं, सर्टिफाई करने की बात करते हैं इंडियन यूथ को, जिससे अच्छा लाइवलीहुड मिले, अच्छा नौकरी मिले। Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana is implemented by the National Skill Development Corporation. बिल्कुल सही बात है यार, नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन ने इसको यहाँ पे क्या किया है, इंप्लीमेंट किया है, और जो कि किसके अंदर काम करता है, Ministry of Skill Development and Entrepreneurship के अंदर। करेक्ट हमसे पूछा गया है यार, करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे भी C, two and three only. Question number 19 है, which of the following statement are correct about global multi dimensional poverty index. हमको बात करनी है global multi dimensional poverty index के बारे में, correct. It was launched by the United Nation Development Programme and the Oxford Poverty and Human Development Initiative. क्या जो मल्टी डायमेंशनल poverty इंडेक्स है उसको किसने लॉन्च किया भाई? Global multi dimensional poverty index को यूएनडीपी एंड ओपीएचआई ने मिलकर लॉन्च किया गया, बिल्कुल सही बात है। United Nation Development Programme and Oxford Poverty and Human Development Initiative ने मिलकर इसको लॉन्च किया है। Global multi dimensional poverty index बहुत सारे डायमेंशन में यहाँ पे इसको कैलकुलेट करता है, लाइक एजुकेशन, हेल्थ, ठीक है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, ये सब चीज़ों को डायमेंशन। तो मल्टी डायमेंशन में क्या है याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है, education, health and standard of living. MPI is based on the idea that poverty is unidimensional. बिल्कुल गलत बात है यार। It is based on the idea that MPI, uh, means poverty is multi dimensional, like health, education, है ना, बहुत सारी चीज़ों की बात करते हैं, नॉट यूनिडायमेंशनल। इसे तो मल्टी डायमेंशनल बोल रहे हैं भाई इसको। It takes into account the three dimensional, it, it take into account three dimensions like health, education and standard of living. बिल्कुल सही बात है। करेक्ट हमसे पूछा है, करेक्ट हो जाएगा B, 1 and 3 only. Question number 20 है, consider the following statement about Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act. M G NREGA बहुत इंपॉर्टेंट है यार, जीनी कोएफिशिएंट बहुत इंपॉर्टेंट है, एम जी नरेगा बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे कभी भी क्वेश्चन आ सकता है बिकॉज हमेशा न्यूज़ में रहता है यार। The primary objective of M G NREGA, the primary objective of M G NREGA और scheme is to guarantee 100 day of skill labour. ना it is not skill, skill based employment in every financial year to the adult member of any rural household working to work. No, it is for unskilled manual work यार। 100 डे सही है, एवरी फाइनेंशियल ईयर सही है, रूरल हाउस होल्ड सही है। यहाँ पे की वर्ड्स है rural household every financial year 100 days, but it is not skill, it is unskilled. Urban areas में नहीं है। The act mandate Gram Sabha to recommend the work that are to be undertaken. बिल्कुल सही बात है, ये डिसेंट्रलाइजेशन का एग्जाम्पल है जिसमें ग्राम सभा को पावर दी गई है कि कौन से काम की जरूरत है यहाँ पे बताना।
At least one third of the beneficiary under the programme have to be women, बिल्कुल सही बात है, प्रायोरिटी दी जा रही है वुमेन को, इसीलिए वन थर्ड यहाँ पे वुमेन होनी चाहिए, उनके एम्प्लॉयमेंट का भी ख्याल रखा गया है। करेक्ट हमसे पूछा गया है, करेक्ट जाएगा C two and three only. Last question है ट्वेंटी वन नंबर का, consider the following statement regarding poverty in India. हमको बात किसकी करनी है, poverty इन इंडिया की बात करनी है। Absolute poverty is a situation in which a person's income fall below a certain percentage of national median income, while relative poverty is defined as a state in which a person cannot meet their most basic need. Relative poverty मतलब एक समय के लिए वो नीचे आ गया है, इनकम कम हो गया है, बट एब्सोल्यूट poverty मतलब क्या होता है, बेसिक नीड को फुलफिल नहीं कर पा रहा, तो ये उल्टा बोल रहा है यहाँ पे यार, ठीक है। अलग कमेटी हमने देखा था poverty एस्टिमेशन के ऊपर अलग कमेटी बना गया था, determined a poverty line based on the monthly per capita. क्या अलग कमेटी ने मंथली पर कैपिटा को देखते हुए यहाँ पे poverty लाइन बनाया था यार? नो, इन्होंने minimum daily minimum calorie requirement के ऊपर नियम बनाया था, ठीक है। एंड रंगराजन कमेटी रिकमेंडेड और report in 2014 determined a poverty line based on the minimum daily requirement. ना, कैलोरी का जो मिनिमम डेली रिक्वायरमेंट है उसको अलग कमेटी ने देखा था, और हमारे पास मंथली पर कैपिटा जो था वो किसने देखा था भाई, रंगराजन कमेटी ने। तो याद रखना है ना, मिनिमम कैलोरी रिक्वायरमेंट इज अलग कमेटी, एंड हमारे पास है ना मिनिमम और मंथली पर कैपिटा को देखते हुए, मंथली पर कैपिटा एक्सपेंडिचर को देखते हुए रंगराजन कमेटी ने यहाँ पे poverty लाइन को डिसाइड किया था। ओके, तो दोनों चीज़ हमेशा याद होनी चाहिए अपने को। तो दोनों गलत है भाई, हमसे क्या पूछा है, करेक्ट पूछा है, करेक्ट तो कोई सा भी नहीं, आंसर हो जाएगा डी। तो हमने देखा भाई 21 क्वेश्चन देखिए poverty एंड अनएम्प्लॉयमेंट से, बहुत अनिक, बहुत इग्नोर टॉपिक है, बट हाँ क्वेश्चन आते हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मनरेगा से आ सकता है, गिनी कोफिशिएंट से आ सकता है, टाइप्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट से आ सकता है, तो हमको दिमाग में रखना है चीज़ें।